सो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? मैं हूं आपका दोस्त प्रदीप एंड स्वागत करता हूं JR tutorial के इस प्लेटफॉर्म पे। स्टार्ट करने से पहले दोस्तों मैं आप सभी को बता देना चाहता हूं कि इस प्लेटफॉर्म पे seventh, eight, nine, ten, eleven, twelfth हर क्लास के सभी वीडियो लेक्चर्स कंटिन्यू आ रहे हैं। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें एंड गाइस वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज वीडियो को Like कर सकते हैं और एक प्यारा सा कमेंट भी कीजिए। इसी के साथ दोस्तों मैं आपको ये भी बताना चाहूंगा, मेरा एक ब्लॉगिंग चैनल है जिसका नाम प्रदीप गिरी ब्लॉग एंड एक दूसरा चैनल जिसका नाम है गिरी ट्यूटोरियल, वो एजुकेशनल चैनल है। सो गाइस प्लीज जाके वो दोनों चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हो, अपने प्यार की बरसात कर सकते हो। सो दोस्तों आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं लेसन नंबर फोर, लेसन नंबर फोर और लेसन नंबर फोर है हमारा Structure of Atom। मतलब एटम दिखता कैसे है, एटम के अंदर क्या है, उसका स्ट्रक्चर कैसा है, इसके बारे में हम बात करने वाले हैं गाइस। पूरा डिटेल में ये लेसन पूरे डिटेल में एटम के स्ट्रक्चर के बारे में है, पूरा स्टार्टिंग टू एंडिंग एटम आया कैसे, इसके पीछे स्टोरी क्या है, सभी चीजें इस लेसन के अंदर हैं। तो अगर ये लेसन बहुत अच्छे से फोकस करके रखोगे तो बहुत सारे, बहुत सारी चीजों का नॉलेज आपको हो जाएगा। सो गाइस सबसे पहले स्टार्ट करते हैं एटम। एटम का मतलब क्या होता है? एटम से पहले गाइस मैं आपको बताना चाहूंगा मैटर क्या होता है। Anything which has occupied space, उसी को हम क्या बोलते हैं? मैटर। जो भी कोई अगर स्पेस ऑक्यूपाइड कर रहा है वो होता है मैटर। अगर मान लो ये मेरा फोन है, अगर ये भी स्पेस ऑक्यूपाइड कर रहा है, जगह घेर रहा है, तो भी मेरे लिए क्या है? मैटर है। ये मेरा ये, ये जैकेट, ये भी स्पेस ऑक्यूपाइड कर रहा है तो भी मैटर है। मैं, मैं भी क्या कर रहा हूँ, स्पेस को ऑक्यूपाइड कर रहा हूँ, तो मैं भी क्या हूँ, मैटर। ओमकार सर भी स्पेस ऑक्यूपाइड कर रहे हैं तो ये भी मैटर है। ये मतलब गाइस कहने का मतलब जो भी अगर जगह घेर रहा है वो सभी क्या है मेरे लिए, मैटर। और मैटर का जो सबसे स्मॉलेस्ट पार्टिकल होता है, जो सबसे छोटा पार्टिकल होता है, उसी को हम बोलते हैं एटम, जो हमारे लेसन का नाम है। उसी एटम के स्ट्रक्चर के बारे में हमें इस लेसन के अंदर डिस्कस करना है। So smallest unit of matter is called atom, इसी को क्या बोलते हैं, एटम। मैटर का जो सबसे छोटा वाला टाइनी पार्टिकल होता है उसी को हम क्या बोलते हैं, एटम बोलते हैं। सो गाइस एटम के अंदर अगर मैं पार्टिकल की बात करूं, सब सब एटॉमिक पार्टिकल की बात करूं तो protons होते हैं, नाम सुना ही होगा आपने, अब इलेवेंथ स्टैंडर्ड में आ गए हो तो कहीं ना कहीं कभी ना कभी गलती से तो ये नाम सुन ही लिया होगा। प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन, ये तीनों के, तीनों के बारे में गाइस पूरा डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा, सब कुछ अच्छे से बताऊंगा कि हाँ अगर एग्जाम में आपको डिफरेंशिएट करने के लिए आया, अगर दोनों के बीच में डिफरेंस है प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के बारे में आया तो आपको लिखा हुआ है, इस तरह से आप डिफरेंशिएट कर सकते हो। ओके, बहुत सिस्टमेटिक लिखा है। एक बार तो मैं साइड हट जाता हूं, आप फटाक से एक अच्छा सा स्क्रीनशॉट ले लो, क्योंकि पता है मैं इधर उधर मडराता रहता हूं और आपको पता ही नहीं चलता, आप स्क्रीनशॉट प्रॉपर नहीं ले पाते। सो गाइस अब सब एटॉमिक पार्टिकल की बात करूं तो थ्री सब एटॉमिक पार्टिकल है। पहला है प्रोटॉन, दूसरा इलेक्ट्रॉन एंड तीसरा हमारा न्यूट्रॉन। प्रोटॉन की बात करूं, एक एक चीज डिस्कस करते जाता हूं मैं। It is present in the nucleus of an atom.
ये हो गया एटम का न्यूक्लियस जिसके अंदर प्रोटॉन होता है और एक न्यूट्रॉन होता है, और इसके चारों तरफ जो घूमता है वो होता है हमारा इलेक्ट्रॉन। क्या होता है? इलेक्ट्रॉन। सो वही लिखा हुआ है, it is present in the nucleus of the atom. Atom का जो न्यूक्लियस होता है उसके अंदर जो प्रेजेंट होता है उसको हम क्या बोलते हैं? प्रोटॉन बोलते हैं। Okay, it is positively charge fundamental particle. इसको कौन सा चार्ज रहता है? Positive charge. गाइस ये सब चीज मैं सही बोलूँ ना, मुझे पता है अगर आप 11th स्टैंडर्ड में हो तो प्लीज, अगर आप साइंस के स्टूडेंट हो तो इतना तो आपको पता होगा कि प्रोटॉन का कौन सा चार्ज होता है। तो प्रोटॉन का कौन सा चार्ज होता है? पॉजिटिव चार्ज होता है। आगे मैं बात करूं, it carries unit positive charge. The actual value of charge is 1.6 into ten raised to minus nineteen coulomb. जो चार्ज कैरी करता है, अगर उस चार्ज के वैल्यू की बात करूं तो वैल्यू कितनी है? 1.6 into ten raised to minus nineteen coulomb. Okay, charge का यूनिट जो होता है वो कूलम होता है। ये जो कैपिटल सी है ये कूलम, कूलम को इसी से डिनोट किया जाता है। ऐसे कूलम अपने टेंथ स्टैंडर्ड में सुना होगा। The mass of proton is 1.00727। Proton के अगर मास की बात करूं तो ये इतना होता है 1.00721 AMU। AMU means guys atomic mass unit. Okay, AMU means कहीं भी AMU लिखा हुआ है तो आपको बहुत सारे बच्चे उसको रट्टा मारते रहते हैं, आगे मास काउंट कर लेते हैं, फिर इसका AMU, AMU करते रहते हैं। भाई उसका मतलब होता है atomic mass unit. The actual value is, मतलब उसका एक्चुअल वैल्यू की अगर मैं केजी में बात करूं तो 1.67 into ten raised to minus twenty seven K G होता है। तो ये सब चीजें मैंने आपको बताया। इट इज डिनोटेड बाय, उसको किससे डिनोट किया जाता है? एच वन वन। ये जो नीचे वाला वन होता है गाइस, इसका मतलब होता है चार्ज, और ऊपर वाला जो वन होता है उसका मतलब होता है मास। क्या मतलब होता है? मास होता है। तो सेम गाइस, या तो H से वन वन या तो ये P से वन। नीचे वाला वन जो होता है वो क्या होता है बताओ फटाफट बताओ, वो होता है चार्ज, और ऊपर वाला जो वन होता है वो क्या है? मास। तो इस तरह से हम डिनोट करते हैं प्रोटॉन को। शॉर्ट में बताऊं तो प्रोटॉन जो रहता है वो कहाँ प्रेजेंट रहता है? वो न्यूक्लियस में प्रेजेंट, एटम, एटम के न्यूक्लियस में प्रेजेंट रहता है। प्रोटॉन को कौन सा चार्ज रहता है? प्रोटॉन को पॉजिटिव चार्ज रहता है। उस पॉजिटिव चार्ज की अगर वैल्यू की बात करूं तो कितना रहता है? 1.6 point six into ten to minus nineteen coulomb. अगर उसके मास की बात करूं तो 1.00727, और अगर उसके एक्चुअल मास की बात करूं तो one point six seven six, six seven two into ten to minus twenty seven K G. Okay, अगर इसको किससे डिनोट किया जाता है? एच वन वन। वन मतलब मैं ये वन का बता दिया, इस वन का मतलब होता है चार्ज, ऊपर वाले वन का मतलब होता है मास, और या तो पी से वन वन मीन्स ये हमारा नीचे वाला चार्ज, ऊपर वाला मास। सो गाइस ये प्रोटॉन के बारे में क्लियर कट मैंने बता दिया। अब चलते हैं नेक्स्ट सब एटॉमिक पार्टिकल जो हमारा न्यूट्रॉन। न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन बहुत मजा आता है ये बोलने मेरे को। सो गाइस न्यूक्लियस के अंदर दो सब एटॉमिक पार्टिकल होते हैं, पहला होता है प्रोटॉन एंड दूसरा होता है न्यूट्रॉन। तो प्रोटॉन को पॉजिटिव चार्ज होता है, तो न्यूट्रॉन को कौन सा चार्ज होता है तो बताता हूं, वेट करो एक एक करके।
It is present in the nucleus of an atom. Same चीज, ये भी न्यूट्रॉन भी जो एटम का जो, जो न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियस के अंदर जैसे प्रोटॉन, प्रोटॉन प्रेजेंट होता है वैसे ही न्यूट्रॉन भी प्रेजेंट होता है। It is chargeless fundamental particle. Chargeless, proton को पॉजिटिव चार्ज था, इसको कोई चार्ज नहीं है, इसलिए चार्जलेस है। इसके अंदर चार्ज का लेस है, चार्ज नहीं है, इसको कोई भी चार्ज नहीं होता, ना तो ये पॉजिटिव होता ना तो नेगेटिव होता, ये चार्जलेस पार्टिकल होता है। The mass of neutron is 1.0086 AMU। Okay, neutron का जो मास होता है वो इतना होता है, atomic mass unit 1.0086 atomic mass unit. अगर एक्चुअल वैल्यू की बात करूं तो 1.67 into ten to minus twenty seven K G. Okay, और इसको किससे डिनोट किया जाता है? न्यूट्रॉन को गाइस मुझे लगता है आपको पता ही होगा। नीचे फिर से बता रहा हूं, नीचे चार्ज, चार्ज तो उसको होता ही नहीं, इसलिए जीरो कंसीडर किया है, और नीचे वाला चार्ज ऊपर वाला क्या है हमारा मास, मैंने बता दिया, और इसको डिनोट इससे किया जाता है एन से। अब आगे चलते हैं, दो चीजें हमने डिस्कस कर ली, प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन। अब हम चलेंगे लास्ट जो हमारा सब एटॉमिक पार्टिकल है वह है हमारा इलेक्ट्रॉन। इलेक्ट्रॉन तो बहुत लोगों ने सुना होगा। इलेक्ट्रॉन अगर मेरे ख्याल से स्टेट बोर्ड में सेवन स्टैंडर्ड से ये स्टार्ट हो जाता है, प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन सुनना। जहां तक आपने कौन सी क्लास से सुना हुआ है, अगर आपके घर में कोई भाई बहन होंगे तो जरूर आपने प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन न्यूट्रॉन, इसी में हमारी जिंदगी बर्बाद ये सुना ही होगा कभी ना कभी। अब चलते हैं इलेक्ट्रॉन की बात करते हैं। अब देखो जो हमारा प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होता है वो न्यूक्लियस के अंदर होता है, और ये न्यूक्लियस के चारों तरफ जो रिवॉल्व होता है वो हमारा होता है इलेक्ट्रॉन। और इलेक्ट्रॉन को कौन सा चार्ज होता है? नेगेटिव चार्ज होता है। तो देखते हैं वही, it is present in the extra nuclear region. ये, ये वाला न्यूक्लियर रीजन है और इसके बाहर वाले को हम क्या बोलेंगे? एक्स्ट्रा न्यूक्लियर रीजन। ये क्या है हमारा एक्स्ट्रा न्यूक्लियर रीजन, मतलब न्यू, न्यूक्लियर के अंदर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, और आउटसाइड ऑफ न्यूक्लियर क्या प्रेजेंट रहता है हमारा इलेक्ट्रॉन। न्यूक्लियर के बाहर जो प्रेजेंट रहता है वो रहता है हमारा इलेक्ट्रॉन। इसको कौन सा चार्ज रहता है? नेगेटिव चार्ज रहता है। Okay, it is carry unit negative charge. The actual value is minus, इसकी एक्चुअल वैल्यू कितनी है, कितनी है इलेक्ट्रॉन की? Minus one point six into ten raise to minus nineteen coulomb. Okay, और guys it has a negligible mass. पहली सिंपल सी बात है, पहले बताया जा चुका है कि ये इसको चार्ज को इस, अगर इस, इस जैसे भी न्यूट्रॉन की बात करूं तो ये चार्जलेस है, प्रोटॉन की बात करूं तो पॉजिटिव है, और इलेक्ट्रॉन की बात करूं तो नेगेटिव है। तो इसका जो मास होता है निग्लिजिबल मास होता है। कैसे? देखो कितना मास होता है, nine point one zero eight into ten raise to minus thirty one, minus thirty one, हाँ माइनस थर्टी वन। तो कितना वैल्यू कितना छोटा होगा, इसलिए इसको निग्लिजिबल किया जाता है, निग्लिजिबल काउंट किया जाता है। तो it has negligible mass nine point one zero eight into ten raise to minus thirty one K G. Okay, और गाइस अब देखो नीचे मैंने एक टेबल बनाया बनाया हुआ है, ये टेबल जनरली आपकी बुक का ही है, मैंने कुछ अलग से नहीं बनाया, बुक आप, आपके बुक में ही ये टेबल दिया हुआ है। इलेक्ट्रॉन का सिंबल दिया हुआ है, एब्सोल्युटली चार्ज दिया हुआ है, रिलेटिव चार्ज दिया हुआ है, सिंबल दिया हुआ है, मास केजी दिया हुआ है, ओके, अप्रॉक्स, अप्रॉक्स मास दिया हुआ, सब चीजें यहाँ सिस्टमेटिक लिखा हुआ है, इलेक्ट्रॉन का, प्रोटॉन का और न्यूट्रॉन का। सो गाइस ये आप चाहिए तो रीड कर सकते हो, दिमाग में रख सकते हो, बट गाइस ये जो एक दो तीन ये जितना मैंने लिखा है अगर ये आपको याद हो गया तो काम आपका हो गया, आपको समझ में आ जाएगा। बस ये तीन एग्जाम में अगर आपने इसको दिमाग में फिट कर लिया तो आपके एग्जाम के लिए हो गया। एग्जाम के लिए गाइस क्या, वो बहुत सारी चीजों का इसके अंदर ही पता चल जाएगा। सो सब एटॉमिक पार्टिकल कितने होते हैं? तीन, प्रोटॉन होता है, इलेक्ट्रॉन होता है, न्यूट्रॉन होता है। बेसिक चीजें यही है, प्रोटॉन को कौन सा चार्ज होता है? पॉजिटिव, इलेक्ट्रॉन को नेगेटिव और न्यूट्रॉन को कोई चार्ज नहीं होता, मतलब वो चार्जलेस होता है। प्रोटॉन कहाँ प्रेजेंट होता है? प्रोटॉन न्यूक्लियस के अंदर होता है, इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के बाहर होता है और न्यूट्रॉन भी किसके अंदर होता है? न्यूक्लियस के अंदर होता है। और सभी ये गाइस सब एटॉमिक पार्टिकल किसके? एटम का। और एटम, एटम, एटम मैटर का जो सबसे छोटा वाला पार्टिकल होता है, जो सबसे टाइनी पार्टिकल होता है, ओके, मैटर का, उसी को हम क्या बोलते हैं? एटम बोलते हैं। तो गाइस यहां मैंने क्लियरली बहुत डीप में चीजों को आपको एक्सप्लेन करने का ट्राई किया हुआ है। मेरे ख्याल से आपको नोट्स भी डायरेक्ट ही मिल गया होगा, नोट्स नोट्स चिल्लाने की जरूरत ही नहीं है, पूरा समझ में आ गया। अगर फिर भी कोई डाउट है तो कमेंट में लिख के मुझे बता सकते हो। और अगर वीडियो पसंद आया तो गाइस वीडियो को लाइक कर सकते हो और दोस्तों के साथ, दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए, क्योंकि जितना शेयर करोगे उतना ज़्यादा हमें मोटिवेशन मिलेगा। और सबसे बड़ी बात, अपना ध्यान रखो गाइस। जय हिंद दोस्तों।